हेलो गाइस, देखिए हमारा गांव का जल नल का स्टार्टर है दोस्तों। घरे घरे पानी सप्लाई होता है इसमें। इस स्टार्टर से हर घर में पानी जाता है। तो चलिए दोस्तों इस motor को हम जांच करते हैं। सुबह का समय है दोस्तों। तो चलिए इस motor को जांच करने से पहले हम सबसे पहले हम वोल्टेज को मापेंगे और तब स्टार्ट कर कर देखेंगे। कहीं पर भी जाइए motor जांच करने के लिए multimeter से सबसे पहले वोल्टेज ही मापना होता है हमें। तो चलिए वोल्ट मीटर पे हम सेट कर चुके हैं multimeter को कि वोल्टेज शो कितना आता है। तो चलिए माप रहे हैं दोनों पॉइंट पे, पोल से जो वायर आ रहा है मेन सप्लाई उसी पे हम वोल्टेज माप रहे हैं। देखिए 380 वोल्टेज आ चुका है, यह हमारा वोल्टेज ठीक है। अब हम भी चालू कर कर देखते हैं कि क्या दिक्कत आता है इस स्टार्टर में। तो चलिए दोस्तों स्टार्टर तो ऑन हो चुका है लेकिन एम्पियर शो नहीं किया। तो काहे नहीं एम्पियर शो किया दोस्तों, ये भी हमें जानना ज़रूरी है दोस्तों। चलिए बंद करते हैं। ये डायरेक्ट है दोस्तों, देख सकते हैं हमने अपना एम्पियर भी लगाया है फिर भी एम्पियर शो नहीं किया। अब हम motor को वायर को खोल लेंगे। इसमें लाइन है दोस्तों, सावधानी पूर्वक काम करेंगे। इसमें लाइन है, आराम से motor को वायर को हम खोल लेंगे। चलिए दोस्तों तीनों नट को पहले ओपन कर लेते हैं। अचानक motor को वायर खींच देंगे, बाहर आ जाएगा, कोई शॉर्ट सर्किट होने का डर नहीं रहेगा। तो देखिए दोस्तों motor को वायर खोल चुके हैं, अचानक खींच दिए। अब हम multimeter की सहायता से मापेंगे क्या चीज़, motor का कंटिन्यूटी मापेंगे, motor का वाइंडिंग को जांच करेंगे। तो चलिए multimeter को हम सेट करते हैं कंटिन्यूटी पे। कंटिन्यूटी पे सिंबल दिया रहता है दोस्तों, उस पर हम सेट करते हैं। सेट करने के बाद हम motor को वायर को लेकर जांच करेंगे कि हमारा कंटिन्यूटी अच्छा है या नहीं है। देखिए दोस्तों चलिए जांच करते हैं। motor को वायर ले लीजिए, किसी भी सबसे पहले हम एक ब्लू वायर पे देंगे कंटिन्यूटी का एक वायर, रेड या ब्लैक किसी भी एक वायर ब्लू वाला वायर पे दीजिए, एक वायर दीजिए पीला पे दीजिए, रेड पे दीजिए। देखिए दोस्तों हम पीला पे दिए हैं, ये कंटिन्यूटी शो नहीं किया है हमारा। तो देखिए गाइस ये कंटिन्यूटी शो नहीं हुआ, मीटर भी नहीं बोला। और रेड पे देखते हैं क्या होता है। देखिए दोस्तों रेड पे भी मीटर नहीं बोला है हमारा। अब हमें क्या करना पड़ेगा, motor को बॉडी अर्थ हम मापेंगे दोस्तों कि motor में बॉडी अर्थ आता है, क्या दिक्कत है आखिर। तो चलिए दोस्तों multimeter को वोल्ट मीटर पे सेट कर चुके हैं कि ये हमारा वोल्टेज बताए। अब हम एक वायर multimeter के कोई भी एक वायर motor पे जोड़ देंगे।
और एक वायर को देंगे मेन सप्लाई पे तो हमारा वोल्टेज शो कर लेगा अगर बॉडी अर्थ होगा तो। देखिए दोस्तों 220 वोल्टेज शो किया है हमारा, 200 का ऊपर वोल्टेज शो कर लिया है। हमारा motor में फुल बॉडी अर्थ आता है तो दोस्तों हमें motor को खींचना पड़ेगा, motor को वाइंडिंग करना पड़ेगा। Motor का वाइंडिंग जल चुकी है दोस्तों, motor का वाइंडिंग ठीक नहीं है तो हमें जल्द से जल्द इस motor को वाइंडिंग करना पड़ेगा दोस्तों। देखिए आप कोई भी motor इस तरह चेक कर सकते हैं।